कोरोना के बढ़ते संक्रमन के बीच एक अच्छी खबर आ रही है, जिसमें 15 अगस को कोरोना की वैक्सीन कोवैक्सीन लौञ्च हो सकती है, इस वैक्सीन को फार्मासोटिकल कमपनी भारत बायोटेक ने तयार किया है, भारत बायोटेक और ICMR की दरब से ये वैक्सीन का लौञ संभव है हल ही में को वैक्सिन को हुमन ट्रायल की जाज़त मिली है ICMR की और से जारी लेटर के मुताबेद 7 जुलाई से हुमन ट्रायल के लिए एन्रॉल्मेंट शुरू हो जाएगा इसके बाद अगर सभी ट्रायल सही हुए तो आशा है कि 15 अगस तक को वैक्सिन को लॉंच किया जा सकता है सबसे पहले भारत बायोटेक की को वैक्सिन मार्केट में आ सकती है इस लेटर को ICMR और सभी स्टेक होल्डर ने जारी किया है उनका कहना है कि अगर ट्रायल हर चरण में सफल हुआ तो 15 अगस तक कोरोना की वैक्सिन को वैक्सिन मार्केट में आ सकती है ICMR की और से फिलहाल यह अनुमान लगाया जा रहा है